इसमें हमें Create From File के सामने एक खाली बॉक्स नजर आ रहा है, जबकि इसके नीचे Browse का बटन भी मौजूद है. Browse के बटन पर क्लिक करने से हमारे सामने एक बॉक्स ओपन हो जाता है, जिसमें बहुत सी फाइल्स नजर आ रही हैं. इन में Spreadsheets, Images और बहुत सी दूसरी फाइल्स शामिल हैं. अब हम इसमें से जो Object इंपोर्ट करना चाहते हैं, इसको Select करते हैं और OK के बटन पर क्लिक करते हैं. मसलन, हम ये Spreadsheet सेलेक्ट करके OK के बटन पर क्लिक करते हैं. और अब इसके सामने इस Object का तमाम पाथ नजर आ रहा है, जो के हम Import करना चाहते हैं. इसके बाद हम OK के बटन पर क्लिक करते हैं. OK के बटन पर क्लिक करने से हम दुबारा PowerPoint की Window पर आ जाते हैं. ये देखिए, स्लाइड में वो Spreadsheet आ गई है, जो हमने Import की है. इस तरह हम मुख्लिफ Objects Import कर सकते हैं. Copy an Imported Object to a Master Slide. अब हम आपको बताते हैं के एक Import किये हुए Object को Master Slide में किस तरह Copy किया जाता है? सबसे पहले तो हम एक Master Slide open करते हैं. Master Slide open करने के बाद, हम इसमें एक Object Import करते हैं. किसी भी Object को Import करना तो आपको आही गया होगा, जैसा कि हम पहले ही आपको बता चुके हैं. Object Import करने के बाद, हम Master View close कर देते हैं. अब ये Object हमारी Master Slide में Copy हो गया है. अब हम जितनी भी Slides इंसर्ट करेंगे, इसमें हर Slides में ये Object मौजूद होगा. इस तरह हम Object को Import करके, Master Slide में Copy कर सकते हैं. Add Border Effects to an Object or Picture अब हम आपको बताते हैं कि किसी Picture और Object पर Border Effects किस तरह Add किये जाते हैं, यानि इसके Border पर किस तरह मुख्तलिफ Styles एपलाई कर सकते हैं. मसलन, हम कोई Spreadsheet इंपोर्ट करते हैं. अब अगर हम इसके Border पर कोई Effect लगाना चाहते हैं, तो किस तरह लगा सकते हैं? इस Object पर Right क्लिक करने से हमारे सामने एक Menu ओपन हो जाता है. Format, Object की Command पर क्लिक करने से हमारे सामने एक Box ओपन हो जाता है. इसमें से हम Line Colors या Line Styles के टैब पर क्लिक करते हैं. जिसमें से हम दूसरी Option यानि Solid Line में से हम इस Object के Border पर मुख्लिफ Style अप्लाई कर सकते हैं. मसलन लाइन में एक कलर दे सकते हैं, इसका Style चेंज कर सकते हैं और इसका Weight या Transparency कम या ज्यादा कर सकते हैं. हम अपनी मर्जी से इस में से जो Style देना चाहते हैं, उसको Select करते हैं और Close के Button पर क्लिक करते हैं. ये देखिए, इस Object के Border चेंज होकर वैसे ही हो गए हैं, जो के हमने Select किये हैं. Slide Orientation को किस तरह चेंज किया जाता है? Presenter के लिए Slide में Notes किस तरह एड़ किये जाते हैं? Spell Check Program को किस तरह यूज किया जाता है? Slide को मुख्लिफ Views में किस तरह प्रिंट किया जाता है? सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि आप Slide Presentation के लिए एक Suitable Output Format किस तरह सिलेक्ट करते हैं? इसके लिए हम Design Tab में Page Setup की Command पर क्लिक करते हैं. आपके सामने Page Setup का Dialog Box ओपन हो गया है. इसमें सबसे पहले आपको Slides Sized For के नाम से एक Option नज़रा रही है. और इसके नीचे एक Box नज़रा रहा है जिसके आगे एक Arrow बना हुआ है. आईए, हम इस Arrow पर क्लिक करते हैं. Arrow पर क्लिक करने से हमारे सामने एक List ओपन हो गयी है, जिसमें हमें मुख्तलिफ Output Formats नज़रा रहे हैं. आप इसमें से वो Output Format सिलेक्ट कर सकते हैं, जो के आपको अपनी Presentation के लिए सूटिबल लग रहा है. आप इसमें से कोई भी Format सिलेक्ट करके OK के बटन पर क्लिक करें. आप देख रहे हैं कि आपकी Presentation Slide का Format चेंज हो गया है. Change Slide Orientation Landscape और Portrait आईए, अब हम आपको बताते हैं कि स्लाइट की Orientation यानि Direction या Position को किस तरह चेंज किया जा सकता है. स्लाइट को दो तरह की Direction में चेंज किया जा सकता है. Landscape और Portrait By default, स्लाइट की Direction Landscape होती है. यानि जब हम PowerPoint को Open करते हैं, तो Slide Landscape होती है. हम आपको बताते हैं कि स्लाइट को Portrait किस तरह किया जाता है. इसके लिए हम सबसे पहले Design Tab में Page Setup पर क्लिक करते हैं. जैसे ही हम Page Setup की Command पर क्लिक करते हैं, हमारे सामने एक Dialog Box ओपन हो जाता है. जिसमें दाएं तरफ आपको Orientation Slides के नाम से एक Option नजर आ रही है, जो के इस वक्त Landscape है. हम इसमें से Portrait की Command को Select करते हैं और OK के बटन पर क्लिक करते हैं. यह देखिए, जैसी ही हम OK के बटन पर क्लिक करते हैं, Slide Orientation Landscape से Change होकर Portrait हो गई है. इस तरह हम Slide की Orientation को Change कर सकते हैं. जब हम कोई Presentation तयार कर लेते हैं, तो उसके मुख्लिफ Preview भी देख सकते हैं. सबसे पहले हम Outline के बारे में बताते हैं. लेफ्ट पैन में Outline के टैब में क्लिक करने से आपको Presentation की तमाम Outlines नज़राती हैं. Slide Sorter View देखने के लिए हम View के टैब में से Slide Sorter की कमांड पर क्लिक करते हैं. ये देखिए, जैसे ही हम Slide Sorter की कमांड पर क्लिक करते हैं, तो हमारी Presentation का View, Slide Sorter View में चेंज हो गया है. और अगर हम Notes Page View देखना चाहते हैं, तो View के टैब ही में से Notes Page की कमांड पर क्लिक करते हैं. ये देखिए, आपके सामने Notes View नजर आ रहा है. इस तरह हम Slide के मुख्लिफ Preview देख सकते हैं. Print Slides in Various Views and Outputs. हम Slides को मुख्लिफ Views में Print कर सकते हैं. इसके लिए हम कोई Presentation ओपन करते हैं, जिसमें Different Slides हों. अब हम इसको Print की कमांड देते हैं. जिसके लिए हम File के Tab में से Print की कमांड पर क्लिक करते हैं या Keyboard की मदद से Ctrl प्लस P प्रेस करते हैं. ये देखिए, जैसे ही हमने Print की कमांड पर क्लिक किया है, हमारे सामने एक Menu आ गया है. इस Menu में हमें Print, Printer और Settings के नाम से Options नज़र आ रही हैं. Print की Option में आपको Copies की Option नज़र आ रही है. इसका मकसद ये है कि आप इस मुतालिका Presentation Document की कितनी Copies प्रेंट करना चाहते हैं. Print के बटन से Presentation Document प्रेंट हो जाएगा. इससे नीचे, प्रेंटर में आप अपने प्रेंटर की Settings या जिस प्रेंटर के जरीए प्रेंट लेना है, उसको Select कर सकते हैं. प्रेंटर से नीचे Settings की Option है, जिसमें आपको ये Drop Down List नज़र आ रही है. इस लिस्ट में पहले से आपको Print All Slides की Options Selected नज़र आ रही है. इसके जरीए आप Presentation में मौझूद तमाम Slides प्रेंट कर सकते हैं. इसको क्लिक करने पर आपको Print Current Slide, Print Selection और Print Custom Range की Options नज़र आती हैं. आप इन Options को अपनी जरूरत के मुताबिक Select करके इस्तेमाल कर सकते हैं. Slides Text Box में आप Slide Number के हिसाब से Slides को Print कर सकते हैं. इसके नीचे एक और Drop Down List है. इस लिस्ट के जरीए आप एक पेज पर, एक या एक पेज पर, दो या मुख्तलिफ Options के मुताबिक Slides का Print ले सकते हैं. इसमें आपके पास Slides को Frame, Fit to Page और High Quality Print की Options मौझूद हैं. Collated की लिस्ट के जरीए आप अपनी Slides को Group-wise कंबाइन करके Print ले सकते हैं. यानि आप Slides का Set डिफाइन करके जैसे 123 या 111, 222, 333 के हिसाब से Print ले सकते हैं. Color Drop Down List में आप Select कर सकते हैं कि आपने Presentation Document को Black & White Print करना है या Color Print लेना है. या Option उस वक्त काम आएगी जब आप Color Printer इस्तेमाल कर रहे हूँ. Slide Show Effects इस लिस्ट को करने के बाद आप जान जाएंगे के Slide में Animation Effects किस तरह लगाये जाते हैं? इन Effects को Change किस तरह किया जाता है? और Slide में Transition Effects किस तरह एड़ किये जाते हैं? Preset Animation पहले से दिये गए Effects और Animation सबसे पहले हम आपको बताते हैं के Slide में Animation Effects किस तरह लगाये जाते हैं? इसके लिए हम Slide में कुछ लिखते हैं. मसलन, हमने यहाँ पाकिस्तान लिखा. और फिर इस Text को Select करते हैं. और इसके बाद Ribbon में से Animations के टैब पर क्लिक करते हैं. एनिमेशन के टैब में हमारे पास मुख्तलिफ Options नजर आ रही हैं. जैसे Advanced Animation Timings Preview. एनिमेशन प्रिव्यू के जरिए आप Animation का प्रिव्यू देख सकते हैं. एनिमेशन के मेनियू में एरो पर क्लिक करें तो एनिमेशन की एक लंबी लिस्ट आपके सामने आ जाती है. इस लिस्ट में मुख्तलिफ किस्म के Effects और एनिमेशन हैं. आप Selected Object या टेक्स्ट पर कोई भी एनिमेशन लागू करके देख सकते हैं. ये देखें, स्विबल की एनिमेशन लगाने से पाकिस्तान लिखा हुआ किस तरह से एनिमेट हो गया. इसी तरह आप अपनी पसंद और जरूरत के मुताबिक एनिमेशन सिलेक्ट करके टेक्स्ट पर लगा सकते हैं. ये तमाम एनिमेशन एफेक्ट्स हैं जो कि हम स्लाइड में एड कर सकते हैं. हम इसमें से टेक्स्ट पर क्लिक करते हैं और एक एफेक्ट लगाते हैं. आप देख रहे हैं कि effect लगाते ही timing option enable हो गई और इस effect के मुख्तलिफ properties आ गई है जिसमें सबसे पहले start के नाम से एक command है और इसमें on click लिखा हुआ है और इसके शुरू में mouse बना हुआ है जिसका मतलब ये है कि जब हम mouse click करें तो ये effect चले इसी तरह duration और delay के नाम से दो और options मौजूद है यानि इस